हाई गाईज नमस्ते विल्कम बैक टू मैं चैनल एना एम सुबन जब मैं 98 के लोज की थी तब ना मेरे पास पैसे थे ना मेरा बज़ट था कि मैं डाइट की महेंगी चीज़े लेकर आपाऊं या फिर मैं वेट लॉस के लिए किसी का भी बैच चॉइन कर सकूं या फिर मैं क कि मुझे क्या खाना है क्या नी खाना है कि जिससे मेरा वज़न गर जाए बाट मेरे पास एक चीज पकी थी की मेरी मेरी विल्कम कि मुझे तो वेट लॉस करना है कैसे भी करना है और एक situation ऐसी आ जाती है जब आपको करना ही होता है Now, I am sure आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनका same level चल रहा है और same situation चल रहा है जो 100 को touch करने वाले हैं 98, 97 तक हो जैसे मैं थी और आपके अंदर सिर्फ एक की चीज़ है विल पार, कि मुझे तो करना है weight loss So, आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक low budget diet plan ये एक ऐसा diet है जिसको करने से easily आपका weight loss होगा 8-10 kg प्लस आपको कोई महगा समाल लेने की ज़रूरत नहीं है प्लस आपको किसी को consult करने की ज़रूरत नहीं है सिर्फ एक टीज रखना कोई भी आपके आसपास का ऐसा बंदा हो जिसको आप अपना weight daily का भीज सको सुपह उठ करना चेक करने के बाद कि ये मेरा daily का एक weight update है आपको एक ऐसा बंदा चाहिए चाहिए हो आपकी mother है, father है, भाईया है, भाबी है कोई best friend है या फिर कोई teacher है या फिर कोई BSF एक बंदा पकड़ो जिसको आप daily का अपना weight check करके एक जस्त message डाल सको और वो आप सब पूच सके कि आपने क्यों आपका weight बढ़ा हुआ है या आपका weight गेर क्यों नहीं रहा है ये diet plan बहुत simple है आपके घर के basic ingredient से बना हुआ diet chart है और plus इस diet को follow करने साब के body में कोई भी deficiencies नहीं आएंगी अच्छी खासे मैंने डाले add कर रखे हैं जो सब के घर पे मिलती है plus इसमें सबसे अच्छी बात ये है कि ये diet chart sugar patient को छोड़ कर कोई भी कर सकता है और सबसे अच्छी बात इसकी ये है कि ये एक बिल्कुल ही simple diet chart है बिल्कुल simple कोई ताम जाम करने की ज़रोत नहीं है कुछ भी order करने की ज़रोत नहीं है कोई ऐसा ingredient नहीं है जो आपके घर के आसपास की जगों पे नहीं मिलेगा उसके अंदर हमने डाला है lemon एक ने चोड़ दिया हमने यहाँ पर nimbu सो ये है हमारा first morning drink lemon water बट अगर आपको nimbu से allergy है आपको citrus बिल्कुल नहीं चलता तो दूसरे option पर हम बात करते हैं next option पर हम बात करते हैं morning drink को लेकर आधा चमच, jeera आधा चमच, jeera गया यहाँ पर और jeera तो हर किसी के घर पे मिलता और सबस्यो में इस्तमाल होता ही होता है उसके अंदर हम डाल देंगे हमारा एक गिलास गरम पानी और इसको हम पूरी रात सोप करके रखेंगे सुबे उठके छान कर इसको पी जाएंगे without गरम, क्योंकि मौस हम नहीं गरम करके पीने वाला ना, सो इसको सरफ सुबे उठेंगे चानेंगे और पी जाएंगे ओके जी, अब हम अगला ओप्शन लेकर चलते हैं जी, मौनिंग ड्रिंग का ये लिए हमने एक गिलास गरम पानी पानी के साथ ये है मेरे पास curry पत्ता और ये है मेरे पास नीम पत्ता, अब हर किसी के पास इन दोनों में से एक औस मिलेगा या तो 5 करी पत्ता लेंगे और साथ में हम गरम पानी बियेंगे simple, next ये है मेरे पास गरम पानी इसके अंदर मैंने डाल दिया है मेरा पिंच आफ हल्दी पाउडर, पिंच जितना, खुब अच्छे से इसको मिक्स करेंगे, और ये रहा हमारा मॉर्निंग ड्रिंग, बिल्कुल रेडी, ये रही हमारे मॉर्निंग ड्रिंग के ओप्शिन्ज, वेलकम बाक चाहिए, अब हम बात करते हैं नाश्टे की, सुबह उठने के 35-40 मिनट के अंदर अंदर आपका नाश्टा हो जाना चाहिए, तो नाश्टे के लिए क्या बनाना है, चलते है के चिन में, ओके जी, सो अब हम पनाने जा रहे हैं नाश्टा, नाश्टे के लिए यहां पे मिरको चाहिए बेसन, जो हर किसी के घर पे मिलता है और एक बेसिक चीज है, जो सब के घर पे होता है, नेक्स्ट हैस यहां पर टाल रहे हूं मैं गिहू का आटा, ओके जी, इसके अंदर हम डालेंगे पिंच ओ फजवैन, यह भी सभी के घर पे मिलता है, और एक बेसिक इंग्रीडियन्ट है हर किसी के घर का, और अब मैं यह आटा गुंदूंगी, बेसिकली मेरी हलपर, संजना गुंदेगी क्योंकि मेरे नेल्स है, ओके जी, तो यह जो आटा है, यह बिल्कुल रेडी है, और अब हम बनाएंगे इसके नाश्ता, ओके जी, तो यह रहे हमारा फुज का, ओके जी, तो यह रहे हमारा नाश्ता, इसके साथ मिल्क टी एंड कॉफी, अब टू यू, एक चमज की, ऐसे आप दो फुलके ले सकते हो, किसी भी सबजी के साथ, किसी भी सबजी के साथ, टफी हाँ जी, टफी भी खाएगा अब ही, यह है पेठे की सबजी, यह है खिया की सबसी. अगर आपके घर के आसपास कहीं पर ब्रेट मिलती है, आलू प्याज का हम सांड्विच बनाएंगे. ये सारे ओप्षिन से हमारे ब्रेक्पिस के. अब इसके बाद हम बात करते हैं मिड ब्रेक्पिस की. मिड ब्रेक्पिस के लिए क्या लेना है? अब बात करते हैं मिड ब्रेक्पिस की. मिड ब्रेक्पिस में ये 50 रुपे का आता है मुर मुरा. 500 ग्राम का एक पाकेट आया पूरा. गेरा. या एक फिफ्टी रुपीज का है 200 ग्राम. बहुत ही सस्ता. दूसरी चीज है. यहाँ पर भुना हुआ चना सब के पैस मिलता है. सीजनल फ्रूट आप ले सकते हो. इन तीरों में से कोई भी ऑप्शन. जो भी सीजन का फ्रूट हो. जो अबी सीजन का फ्रूट मिले. सेब, बनाना, मैंगो, दस प्लम, पीचेस, जामून, पालसे. जो भी आपको सीजनल फ्रूट मिले. जो चीप आपके बज़ेट में आ रहा हूँ वो. अगर वो भी आप नहीं खरीद पाओ. तो भुना हुआ चना, एक मुठ्थी या फिर मुर्मुरा. एक मुठ्थी. वेल्कम बाक जी. अब हम बात करते हैं लंच की. So, लंच के अंदर आप मेक शॉर आपकी डाइट के अंदर दाल रहे. दाल को हमने आट करना ही करना है, in any form. दाल गिया का सालेट, ये रहा रेसिपी मेरे चैनल पे. दाल पेठा का सालेट, पेठा बहुत सस्ती सबसी है, ये बहुत सस्ती सबसी है, आपके घर के आसपस, किसी भी रेडी बाले से मिल जाएगी, किसी भी लोकल मंटी से मिल जाएगी, और बहुत ही सस्ता मिलता है. दाल सबके घर पे मिलती है, सबके घरों में होती है, एक basic चीज है हमारे घर की न, उसके अलावा हम लेंगे दाल सैलेड, दाल सैलेड का रेसिपी है रहा, ग्रीन मुंगे की दाल का सैलेड, उसका भी रेसिपी ये रहा, या फिर आपको बहुत जादा भूख लग गई है, बह एक रेसिपी इसमें, मैंने और भार्क चना के वहां खेल के राख सब्सकूर सैलेड का रेसिपी, इसमें मैंने सीट्साइड करें वनाइख सालेड की रेसिपी में, आपको कोई प्यू सरूरत न यहीं है, अब सर्बॉल चाना लेके, प्याश टमाटर और घिरा डाल के भी डाइट कर सकते हैं, अब हम बात करते हैं इवनिंग ढ्रिंक की इवनिंग ढ्रिंक में कैसे बनाना है चलते है कि चिन में छलिए जी, यहाँ पर अब हम बना रहे हैं ओए इवनिंग जी, अब चाइपत ANYटberry घर पर होती है, तो यहां पर मैंने ले लिया है गरम पाली, इसके अंदर जी मैं डाल रही हूं मेरा, आदा चमर जितना चाय पत्ती, अच्छे से मिक्स करेंगे, यह तो एक बेसिक चीज है, सब के घर पर होती है, यह हम बनाने जा रहें ब्लाक टी, अब इसके अंदर अजे चाहिए आधा लिमिन, यह टाल दे अजे निम्बू, और अब इसको हमें जाधा देर तक नहीं रखना, पानी बहुत टेस करम है, और अब यह हम शान लेंगे, और हमारी जो इवनिंग टी है, यह बिल्कुल रेडी हो चुकी है, इसके साथ भी आप कोई भी एक सीजन फ्रूट ले सकते हैं, मुर्मुरा ले सकते हैं, या फिर आप भुना हुआ चना ले सकते हैं, वेलकम बैक जी, इवनिंग ड्रिंक में आगर आपको मुर्मुरा नी लेना, भुना चना नी लेना, तब आप एक से दो खीरे आट कर सकते हैं, या एक से दो गाजर, आपके घर आपके घर में हो, सबसे पहले मैं बात करती है tomato soup की, हर किसी के घर में tomato मिलते हो, tomato soup की recipe बहुत simple है, कुछ भी fancy आइटम नी चाहिए यह रही recipe हम इसको बनाएगे, next हम बात करती है pumpkin soup की, पेठह की soup पेठह का soup बहुत simple है बनाना और सबके घर के आसप्लास पेठह मिलता है तो यह रही पेठह की soup की recipe number three, healthy वाला दूथ season change होगा, बारिश होगी फिर धूप होगा, कोई भी weakness है या फिर आपको अच्छा कोई शर्दा निया कुछ भी खाने का, तब हम लेंगे आपे healthy वाला दूथ, next यहाँ पर बात करते हैं, बेसन के शीरे की बेसन का शीरा बहुत ही simple है बनाना बहुत ही easy recipe है और खासी जुखाम बुखार में और मौसम change होने के time पर बहुत ही important चीज में इसको मानती हूँ, इसकी help से आपकी जो immunity भी है, जो हो strong होगी so बेसन का शीरा next, अब मैं बात करते हूँ यहाँ पर अब इन सारे liquid में से कुछ भी लेने का मन नहीं है जी मेरे को तो कुछ भी निखाना homemade paneer, घर का इस किलो का दूद या फिराद किलो का दूद आप पाड़ के, आप masala paneer बना सकते हैं यही masala paneer की recipe 50 gram जितना masala paneer आप अपना diet में add कर सकते हैं अच्छा, इसके अलावा आपको मन करता है कि नई जी मैं तो अंडों से काम चला लूँगा अंडे आपके खर के आसपास मिलते हैं तीन से चार रूबले और एग वाइट और उसके साथ अगर आप salad कोई भी add करना चाहते हैं आपकी मर्जी आप कोई भी टाइप की salad ले सकते हैं खीरे, प्याज, टमाटर और गाजर, सौते कियो है बीन्स अगर आपके आसपास मिलते हैं तो आप ये ले सकते हैं अब मूव करते हैं night drink में night drink कैसे बनानी है चलते हैं किचिन में चलिए जी यहां पे अब हम बात कर रहे हैं night drink के ये लिए मैंने एक गिलास इसके अंदर मैंने डाल दिया पिंच आप भुनावा जीरे का powder अब इसमें में डाल दूँगे आधा कप गरम पानी तास इट और ये जो शौट रेडी हुआ है ये है हमारा night drink और I'm sure भुनावा जीरा सब के घर पे होता है नहीं है तो बहुत easy है बनाना जीरा भून के उसका powder करना है That's it Welcome back जी So मुझे ऐसा personal लगता है कि weight loss करने के लिए na budget से जादा आपकी नियत होनी चाहिए कि हाँ मुझे तो weight loss करना है I'm sure ये diet आपको बहुत help करेगा इस diet के साथ 3-4 चीज़ें बहुत ही important है जो मैं आपको बता देती हूँ आपका stress level manage होना चाहिए आपकी sleeping pattern manage होना चाहिए गुसा बिल्कुल नहीं करने का इस duration में जब आप diet कर रहे हो excess travel नहीं करने का अपने mind को शांत रखने का time पर सोना, time पर उठना meals के timing का बिल्कुल manage करके चलना and पानी 3-4 लीटर, sip sip करके जटके में में आज मैं पोस्ट करने वाली हूँ अपने Instagram में पल्लवी का transformation 42 और 43 kg सुनों ने डाउन किया है 8-9 महीने के अदर and trust me कोई भी weight loss कर सकता है कोई भी आप लोग भी बहुत असानी से कर सकते हो और बिना किसी help के just random आप अपनी खुद के body का type समझो और किसी की help लिए बिना अप अपना transformation करो तब मज़ा जादा आता है so yeah that's all about this video guys so I'll see you in my next upcoming video so take care जी bye bye